नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Harish Academy. मैं हूं हरीश और आज हम आपको संविधान का, भारतीय संविधान का विकास कैसे हुआ, ये पहला पार्ट लेकर आए हैं। इससे पहले मैंने एक वीडियो डाला था, उसमें काफी लोगों के कमेंट थे, काफी लोगों ने उसको लाइक किया, शेयर भी किए और उन सभी का बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने वीडियो को शेयर किया, लाइक किया और कमेंट किया। तो उन्हीं की डिमांड के आधार पर ये वीडियो मैं तैयार कर रहा हूँ और इसमें आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो भी पसंद आएगा और इसमें मैं पूरी मेहनत से इस वीडियो को तैयार कर रहा हूँ। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप जरूर बताएं कमेंट बॉक्स में और हम इस सीरीज को कंटिन्यू करेंगे। तो इसमें हम सबसे पहले समझ रहे हैं भारत में संविधान का विकास कैसे हुआ। एक्चुअली अगर हम सबसे पहले की बात करें तो पहले जो हमारा देश था वो राजाओं का देश, मतलब राजा हर जगह अलग-अलग जो निवास करते थे और उन सबके अपने अपने एक रूल्स रेगुलेशन हुआ करते थे, ठीक है ना। तो ऐसा नहीं कि पूरे देश में एक समान रूल्स रेगुलेशन थे, ऐसा कुछ भी नहीं था। सबके अलग-अलग राजाओं के अलग-अलग अपने रूल्स और रेगुलेशन हुआ करते थे। लेकिन क्या हुआ, 1600 में ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में व्यापार के लिए आई। कब आई? 1600 में। ईस्ट इंडिया एक कंपनी थी जो कि ब्रिटेन सरकार से आई थी, उसने परमिशन ली थी बाकायदा ब्रिटिश सरकार से यहाँ पर जो अपना व्यापार करने के लिए आई। और उस, उसने जो कंपनी है ईस्ट इंडिया कंपनी, तो उसने क्या किया, भारत में अपना व्यापार किया। लेकिन उसको लगा कि व्यापार से ज्यादा तो यहाँ की राजनीति में हिस्सा लेने से फायदा है, तो उन्होंने जो भारत की राजनीति है उस, उस पे हस्तक्षेप करना शुरू कर दिया। और इसी के कारण यहाँ पर ये प्लासी का युद्ध हुआ। प्लासी के युद्ध के बाद बक्सर का युद्ध हुआ। बक्सर के युद्ध के बाद सैनिक विद्रोह हुआ और सैनिक विद्रोह के बाद जो भारत पे सीधे ब्रिटिश सरकार का नियंत्रण हो गया। तो इस प्रकार से ये क्रम था। अगर हम प्लासी के युद्ध की बात करें तो ईस्ट इंडिया कंपनी में प्लासी का युद्ध हुआ, इसमें अंग्रेज और सिराजुद्दौला का जो सेनापति था मीर जाफर, तो अंग्रेजों ने मीर जाफर को अपने पक्ष में कर लिया था और सिराजुद्दौला इसमें हार गया था, है ना। तो इस कारण से ये अंग्रेजों की कुछ नीतियां थी जिनके कारण हम यहाँ पर प्लासी के युद्ध की बात नहीं कर रहे, सिर्फ हम उसका ओवरव्यू समझने का प्रयास कर रहे हैं कि कैसे ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत पर अपनी पकड़ मजबूत कर दी और अपना रूल्स और रेगुलेशन बनाए। तो यहाँ पर जब अंग्रेज इस प्लासी के युद्ध में जीत गए तो उनको यहाँ पर बहुत सारे अधिकार मिल गए और ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत पर कुछ नियम बनाने शुरू कर दिए। यहीं से, कहां से, प्लासी के युद्ध से कुछ नियम बनाने शुरू कर दिए। हालांकि इसको, इस कंपनी को रेगुलेट करने के लिए ब्रिटिश सरकार भी समय समय पर कुछ एक्ट निकाल रही थी। हम उन एक्टों की भी बात करेंगे। तो हम यहाँ पर सिर्फ उसका ओवरव्यू समझना चाहते हैं कि आखिर कैसे ईस्ट इंडिया कंपनी ने पहले प्लासी के युद्ध में कुछ नियम बनाए और भारत को उस पर लागू किया। इसके अलावा फिर बक्सर का युद्ध हुआ। बक्सर के युद्ध में भी किया हुआ अंग्रेज और के साथ, और एक साइड थे जो मीर कासिम, सिराजुद्दौला और शाह आलम सेकेंड, इन तीनों ने मिलकर के अंग्रेजों से युद्ध किया और ये इनको भी पराजित का सामना करना पड़ा और अंग्रेज विजय हुए। और जैसे ही बक्सर का युद्ध हुआ, इसमें इनको काफी सारा क्षेत्र ऐसा मिल गया जिसपे ये अपना व्यापार कर सकते थे, अपनी राजनीति पकाने लगे। और इसके चलते इतना ज्यादा इन लोगों ने प्रेशर दिया, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने इतना सारा भारतीयों को लूटा, इसके कारण अब जो भारत है वो सहन नहीं कर पाए। और लास्ट में क्या हुआ, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में जो सैनिक थे उन्होंने विद्रोह कर दिया। इसके बाद जो ब्रिटेन सरकार है, ब्रिटिश सरकार मतलब जो ब्रिटेन में पार्लियामेंट थे, तो उनको मजबूर होकर के ईस्ट इंडिया कंपनी को वापस बुलाना पड़ा और इसके बाद सीधे सीधे ब्रिटिश सरकार का भारत पर नियंत्रण हो गया। कहां से? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से। हालांकि हम इन सबको एक्ट के रूप में बहुत अच्छे तरीके से पढ़ेंगे, लेकिन ओवरव्यू इतना ही था कि सबसे पहले सोलह सौ में ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी, लेकिन अठारह सौ सत्तावन के बाद जो ब्रिटिश सरकार का सीधे सीधे भारत पर नियंत्रण हो गया। यहां पर मतलब अठारह सौ सत्तावन तक किसने शासन किया? ईस्ट इंडिया कंपनी ने, ठीक है ना। इसके बाद किसने किया? ब्रिटिश पार्लियामेंट, भारत शासन अधिनियम आया और इस प्रकार से भारत शासन अधिनियम आया एक एक्ट के रूप में और उससे ही पूरा हमारा संविधान बना है। यानी अगर हम बात करें कि उन्नीस सौ पैंतीस में जो एक्ट आया था और कुछ और मिला करके, तो यही एक पूरा जो एक्ट था वही संविधान बना। तो कौन-कौन से एक्ट आए और किस एक्ट के बाद क्या परिवर्तन आते गए और कैसे कैसे नियम बने, उन सब नियम के बाद लास्ट में जो संविधान बना उसका हम इस वीडियो में पूरा डिस्कस करेंगे। क्लियर? तो अब देखते हैं हम इसके एक्ट के बारे में कि कौन-कौन से इस सोलह सौ से कंटिन्यू कैसे कहां पर कौन से एक्ट आए। तो ये पहला एक्ट था सत्रह सौ तिहत्तर का रेग्यूलेटिंग एक्ट। क्या था? सत्रह सौ तिहत्तर का रेग्यूलेटिंग एक्ट, जो कि किसके लिए आया था? ईस्ट इंडिया कंपनी को रेगुलेट करने के लिए, मतलब उसको नियंत्रित करने के लिए। किसको? ईस्ट इंडिया कंपनी जो ब्रिटिश सरकार से आई थी भारत में व्यापार करने के लिए, व्यापार करने के साथ साथ उसने क्या की, राजनीति में हस्तक्षेप कर दिया और राजनीति में हस्तक्षेप कर दिया तो वो भारत में थी, तो उसको रेगुलेट करने के लिए ब्रिटिश सरकार ने ये रेगुलेटिंग एक्ट बनाया सत्रह सौ तिहत्तर का। और इसके तहत क्या-क्या प्रावधान थे वो सबसे इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या किया, बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल बना दिया। ये बंगाल आपको पता है, ये बंबई, मद्रास और बंगाल, ठीक है ना। ये बंगाल था, यहाँ का जो गवर्नर था उसको क्या बना दिया, गवर्नर जनरल बना दिया। मतलब अब बंबई, मद्रास, बंगाल के क्या हो गए, अधीन हो गए। और ये पहला जो वहां का गवर्नर जनरल बना वो कौन था, वारेन हेस्टिंग। मतलब यहां पर पहले गवर्नर कौन था, अंतिम गवर्नर कौन था बंगाल का, वारेन हेस्टिंग। और प्रथम गवर्नर जनरल बंगाल का कौन बना, वारेन हेस्टिंग। तो ये दो क्वेश्चन यहां से बनते हैं।
इसके अलावा इसके सबसे इंपॉर्टेंट एक ये पॉइंट है कौन सा, कि 1774 में इसी एक्ट के तहत, 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत सुप्रीम कोर्ट या उच्चतम न्यायालय की स्थापना कलकत्ता में की गई थी और इसके मुख्य न्यायाधीश कौन थे? एलिजा एम्पे थे। ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ये दो चीजें आपको बिल्कुल नहीं भूलना कि बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था, वारेन हेस्टिंग, और कलकत्ता में 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत 1774 में एक सुप्रीम कोर्ट की या उच्चतम न्यायालय की स्थापना की गई, जिसके मुख्य न्यायाधीश कौन थे? एलिजा एम्पे। तो प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? एलिजा एम्पे। इसके अलावा 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत ही कर्मचारियों के निजी व्यापार पर रोक लगा दी। मतलब जो ईस्ट इंडिया कंपनी के जो लोग थे वो अपना निजी व्यापार भी कर रहे थे यहाँ पर, तो उनके निजी व्यापार पर यहाँ पर इस एक्ट के तहत रोक लगा दी कि अब वो अपने निजी व्यापार नहीं कर सकते। इसके अलावा बंगाल में गवर्नर जनरल के लिए 4 सदस्यों की एक परिषद बना दी। मतलब ये वारेन हेस्टिंग के लिए, इनको हेल्प करने के लिए 4 सदस्यों की एक परिषद बना दी जिस जो इसको हेल्प करती थी, किसको? वारेन हेस्टिंग को। तो ये इस एक्ट के महत्वपूर्ण प्रावधान थे। इसके अलावा सत्रह सौ चौरासी का आया पिट्स इंडिया एक्ट, जो कि कंपनी को रेगुलेट करने के लिए ही आया था। इसमें क्या कैसे प्रावधान थे, इसको सबसे पहले तो हम बता दें कि इसको पिट्स द्वारा तैयार किया गया था। तो पिट्स ने तैयार किया था, इसके कारण इसका नाम पड़ा सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट। इसके अलावा इस एक्ट के कारण इंग्लैंड में पहली बार वो अंतिम बार ऐसा हुआ कि किसी भारतीय मुद्दे पर तत्कालीन नॉर्थ फॉक्स ने त्यागपत्र दे दिया था। लेकिन ये एक्ट अस्तित्व में आया और इस एक्ट में एक और प्रावधान था। क्या क्या प्रावधान थी वो भी देख लेते हैं। कंपनी पर नियंत्रण के लिए कौन सी? ईस्ट इंडिया कंपनी, तो उस कंपनी पर नियंत्रण के लिए एक बोर्ड ऑफ कंट्रोल बना दिया गया, जिसको हिंदी में बोलते हैं नियंत्रण परिषद। क्या बोलते हैं? नियंत्रण परिषद। तो नियंत्रण परिषद का इसमें गठन कर दिया गया था। किस एक्ट के तहत किया गया? सत्रह सौ चौरासी के पिट्स इंडिया एक्ट के तहत। तो ये भी आपको याद रखना है कि किस एक्ट के तहत, सत्रह सौ चौरासी के पिट्स इंडिया एक्ट के तहत बोर्ड ऑफ कंट्रोल का गठन किया गया था। ये क्वेश्चन पूछा गया है पीएससी में, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है कि बोर्ड ऑफ कंट्रोल का गठन किस एक्ट के तहत किया गया, तो सत्रह सौ चौरासी के पिट्स इंडिया एक्ट के तहत। इसके अलावा जो सदस्यों की संख्या थी, जो गवर्नर जनरल की हेल्प कर रही थी, उनके सदस्यों की संख्या चार थी, उसको घटा करके तीन कर दी गई। किस एक्ट के तहत? सत्रह सौ चौरासी के पिट्स इंडिया एक्ट के तहत। तो ये दो चीजें इसमें हैं कि सदस्यों की संख्या क्या कर दी गई, कम कर दी गई, और ये बंबई, मद्रास और बंगाल को अब पूरी तरह से बंगाल के गवर्नर जनरल के अंडर में कर दिया गया। हालांकि इसमें कर दिया गया था, लेकिन यहाँ पर अब पूरी तरह से बंगाल के गवर्नर जनरल के अधीन कर दिया गया था। ये दो महत्वपूर्ण निर्णय थे, एक बोर्ड ऑफ कंट्रोल और सदस्यों की संख्या तीन कर दी गई। लेकिन इंपॉर्टेंट आपको ये याद रखना है कि नियंत्रण परिषद का गठन किस एक्ट के तहत किया गया, सत्रह सौ चौरासी के पिट्स इंडिया एक्ट के तहत। क्लियर। अब हम बात करते हैं अगले एक्ट की। तो इसके अलावा एक ये अगला एक्ट है अठारह सौ तेरह का चार्टर। हालांकि इससे पहले सत्रह सौ और सत्रह सौ तिरानवे के एक्ट भी आए थे, लेकिन ये उतने इंपॉर्टेंट नहीं थे हमारे एग्जाम की दृष्टि से, क्योंकि इसमें कोई महत्वपूर्ण निर्णय ज्यादा नहीं हुए, तो हमें इसको नहीं पढ़ना है। लेकिन हमें देखना है 1813 का चार्टर एक्ट। तो 1813 के चार्टर एक्ट में ऐसे क्या प्रावधान थे, इसमें क्या थे? कंपनी के व्यापारिक एकाधिकार समाप्त कर दिए गए। मतलब कंपनी के जो व्यापारिक एकाधिकार थे वो सारे समाप्त कर दिए गए। सिर्फ दो अधिकार शेष थे, वो पहला था चीन के साथ व्यापार और दूसरा था चाय का व्यापार। ये दो अधिकार ही शेष थे कंपनी को कि वो चीन के साथ व्यापार कर सकते हैं और दूसरा चाय का व्यापार कर सकते हैं। और ये एक क्वेश्चन है जो कि पीएससी में पूछा गया था कि इंग्लिश मिशनरियों को भारत में कार्य करने की अनुमति किस एक्ट के तहत मिली? तो इंग्लिश मिशनरियों को भारत में कार्य करने की अनुमति मिली थी 1813 के चार्टर एक्ट के तहत। अब ये इंग्लिश मिशनरी क्या है? तो इंग्लिश मिशनरी का मतलब होता है, मिशनरी के शब्द से ही आपको निकालना है कि पादरी। मिशनरी का मतलब है जो ईसाई धर्म के पादरी होते हैं, तो उनको भारत में कार्य करने की अनुमति मिल गई, ठीक है ना। इसके अलावा है 1813 का चार्टर एक्ट। तो 1813 का चार्टर एक्ट क्या है? चीन व चाय का व्यापारिक एकाधिकार इस एक्ट में समाप्त कर दिए गए। मतलब जो जो यहाँ पर 1813 के चार्टर एक्ट में जो दो एकाधिकार बचे थे उनको भी 1833 के चार्टर एक्ट के तहत इनको समाप्त कर दिया गया। मतलब चीन व चाय के व्यापारिक एकाधिकार को यहाँ पर समाप्त कर दिया गया। बंगाल का गवर्नर जनरल अब भारत का गवर्नर जनरल बन दिया। मतलब अभी तक क्या था, जो ये भारत था ना, तो भारत में अभी केवल बंगाल का गवर्नर जनरल, बंबई, मद्रास और ये कलकत्ता तीन पर नियंत्रण कर रहा था, लेकिन अब पूरे भारत पर ये नियंत्रण करने लगा। किस एक्ट के तहत? 1833 के चार्टर एक्ट के तहत। तो ये भी आपको याद रखना है कि बंगाल के गवर्नर को भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया किस एक्ट के तहत? 1833 के चार्टर एक्ट के तहत। और पहला गवर्नर जनरल कौन था? विलियम बेंटिंक। तो यहाँ ये एक इंपॉर्टेंट चीज हो जाती है कि विलियम बेंटिंक भारत का प्रथम गवर्नर जनरल था। विलियम बेंटिंक भारत का प्रथम गवर्नर जनरल था। अगर हम कहें कि बंगाल का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था, तो वही था विलियम बेंटिंक। तो ये दो चीजें आपको याद रखना थी कि बंगाल का अंतिम गवर्नर जनरल विलियम बेंटिंक और भारत का प्रथम गवर्नर जनरल विलियम बेंटिंक। इसलिए हमको इसको हमेशा विविध में ये क्वेश्चन बनता है आपका कि भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था, विलियम बेंटिंक, ठीक है ना। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज है। इसके अलावा सरकारी सेवाओं के लिए जाति को आधार न मानकर शिक्षा को आधार माना गया। मतलब इस एक्ट के तहत सरकारी सेवाओं के लिए अब जाति को आधार नहीं माना गया, केवल शिक्षा को आधार माना गया और उसकी योग्यता को आधार माना गया। इसके अलावा इंपॉर्टेंट इसमें एक और डिसीजन हुआ था कि दास प्रथा को 1843 में समाप्त कर दिया गया था। और किसके द्वारा किया गया था? एलन बरो के द्वारा 1843 में। किस एक्ट के तहत? 1833 के चार्टर एक्ट के तहत।
दास प्रथा को समाप्त कर दिया गया था। कब? 1843 में। तो ये दो चीजें आपको याद रखनी है कि 1843 में समाप्त किया गया था किस गवर्नर जनरल के द्वारा? एलन बरो के द्वारा। तो ये भी आपको याद रखना है। इसके अलावा चार एक्ट और हैं जो कि हम अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो थैंक यू दोस्तों, आशा करते हैं आपको वीडियो जरूर पसंद आएगा। यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।